लखीम पूर्खीरी मामले को ले करके उत्तरपदे सरकार को एक बड़ा जटका लगा और इस वक्त की सबसे बड़ी कबर और वो ही है कि सुप्रिम कोर्ट ने यूपी सरकार को लखीम पूर्खीरी मामले पर जिस तरीके से उसको को टैकल करने की कोशिश की है उस पर सुप्रिम कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई है सुप्रिम कोर्ट ने यूपी सरकार को कड़ी फटकार लगाते हुए पूछा कि जब किसी आरोपी पर 302 का केस है तो उसकी गिरफतारी अभी तक क्यों नहीं हुई हम आपको बता दें कि कल 11 बजे तक पेश होंगे आशीश मिस्र ये हरीश शालवे जो उतर्ब देश सरकार के वकील है उन्होंने कहा और 20 अक्टूबर को सुप्रिम कोर्ट इस मामले में अगली सुनवाई करेगा तो ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर और वो ये है कि लखीम पुर्खीरी मामले में जिस तरीके से आशीश शुकला को आरूपी बनाए गया है और 303, 302 की धारा रगी हैं के उपर तो इसको लेकर के सुप्रिम कोर्ट ने पूछा कि आप क्या कर रहे हैं कम से कम आरूपी को गिरफ्तार करना चाहिए था जब इस तरह की धाराज के तहट मुकतमा दर्ज हुआ है तो आपने गिरफ्तारी नहीं की इस पर उत्तर प्रदेश के सरकार के वकील और इस सालवे ने कहा कि उनको आज पेशी उनकी होनी थी लेकिन वो नहीं हो पाए कल तक वो पेश होंगे और इसके बाद सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि इस मामले की सुनवाई अगले 20 अक्टूबर को होगी इस अंदर में हमारे साथ सुप्रिम कोर्ट के वरिष्ट अदिवक्ता हमारे साथ जुड़ रहे हैं चड़ा जी और आपसे सवाल सर यही है कि सुप्रिम कोर्ट ने जो फटकार लगाई है इसके माइने क्या है सुप्रीम कोर्ट ने बहुत दिवाकर विक्रम जी बहुत सफ़ शब्दों में और आपने बिलकुत सही शब्द का चैन किया कि फटार लगाई है जब सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की जो ये खंड़ मीत बैटी थी उसनों ने पूछा कि क्या एक साधारन मामला बहुत बड़े वकील है उन्होंने कहा कि इसमें हमें गोली का कोई सबूत नहीं मिला कि गोली चली है कोट ने कहा गोली चलना ना चलना नहीं हमारे सवाल का जवाब भी जो और मैं बताईए क्या किया जाता है कौहरी सालवे जी ने बढ़े सपफ श्वदों में सुकार किया कोता ही हूई है यानी कि जो करना चाहिए था पुलिस में वो किया नहीं है जज साहिवान ने मिलकर चीफ जस्टिस की बेंच थी उन्होंने बढ़े सपफच श्वदों में कहा कि पुलिस ने और सरकार ने जिम्मवारी के साथ काम नहीं किया है दूसरी बड़ी बात तीसरी बड़ी बात पुलिस से पूछा गया कि क्यों अभी तक वकील साथ से उन से पूछा गया कि अभी तक क्यों नहीं होई गिरफतारी तो उन्होंने कहा कि देखे आज दस बजे का समय था और वो नहीं आ पाया है अभी उक्त लेकिन कल ग्यारा बजे तक वो हम देखेंगे कि वो पुलिस के समक्ष आए और तीसरी सबसे बड़ी बात जो कि सबसे एहम है कि उन्होंने कहा कि CBI को इस मैटर को रेफर कर देना चाह मैं आपके समक्ष बड़े इसबस शब्दों में कहना चाहता हूँ बड़े कटू शब्दों में कहूंगा खास तोर से यह उत्तर परदेश सरकार की जिस तरीके से और पुलिस की जिस तरीके से यहां पर आज सुप्रीम कोट ने कहा है कि उन्होंने जिम्मेदारी से काम नह लिया है तो ऐसी देखी ना कैसे सवाल करूंगा बिल्कुल सही का क्योंकि मैंने ही जब एंकर की सुरुआत की तो मैंने साफ सब्दों में कहा कि एक फटकार है और इस फटकार पर कहीं ने कहीं प्रसासन की कारेसेली पर सवाल उठाया गया यह सुप्रिम कोर्ट ने कहा याद सुप्रिम कोर्ट ने एक फटकार लगाई थी लेकिन उसमें नाम नहीं लिया था कि जब आप कोई आंदोलन करते हैं तो उसकी जिम्मेदारी भी लेना पड़ेगा कि आंदोलन का सुरूप क्या हो तो फटकार तो बहुत लगाई जाती है बड़ा सवाल है कि लोकतंत के वर संगठनो काम वही करते हैं जो वो चाहते हैं अब आप उस सवाल का जवाब दीजिए बिल्कुल आपने ठीक कहा देखिए चाहे वो मैं आपकी बास से 100 प्रतिशत सहमत हूं दिवाकर विक्रम जी देखिए चाहे वो किसानों का अंदोलन हो क्या कितनी बार सुप्रीम कोट जो हाई कोट्स हैं उन्होंने कहा है कि पब्लिक प्लेस में आपको डिमास्ट्रेशन नहीं करना चाहिए आपको पब्लिक प्लेस में डिमास्ट्रेशन करके जो साधारन नागरिक है आम जनता है उसको प्रती कोई जो घलत चीज पैदा नहीं होने देने जाए यह बाते हैं लेकिन आज की आश्रक्ता है कि जो कानून की विवस्था है उसका सही तरीके से कैसे निर्वा हो क्यों एड्मिस्ट्रेशन क्यों पुलिस तंत्र यहां पे ऐसा भाव आ रहा है देखिए अगर एक बात और बड़ी पुरानी कहावत है दिवाके जी आप इस चीश को जानते है जो नियाय विवस्था है वो नियाय का मिलना ना केवल मिलना चाहिए बलकि दिखना भी चाहिए जिससे कि आम जनता को मेसेज जाए इस पर्टिकुलर एपिसोड से मेसेज क्या जा रहा है वो सही नहीं है चाहिए वो पिसली टिपड़ी हो या आज की टिपड़ी हो दोनों का मैसेज बिल्कुर सही नहीं है अगर उन्हों ने कह दिया कि पब्लिक प्लेस में आप मत करिये demonstration क्या हुआ उसका कोई प्रभाव पड़ा कि और आप चुकी वरिष्ट अधिवक्ता है सुप्रेम कोर्ट के वरिष्ट अधिवक्ता है और राजनीत की ये जो दिशा है और उसकी जो दशा हो रही है उसको भी आप परख रहे हैं मैं भी एक पत्रकार के तोर पर उसको देख रहा हूँ तिपड़िया होती है और मौफ करिएगा मैं वकील भी हूँ पत्रकार होने के साथ साथ मैं ये सवाल करता हूँ कि हमारे नय तो सरकारे हिल जाया करती थी आज हर दूसरे दिन माननी कोर्ट को नाराज होना पड़ता है लेकिन प्रतिफ़न जा है ढाक के वही तीन पात देखे दिवाकर विकरम जी आपने बिल्कुल सही कहा और मैं आपकी बाद से मैं क्या कोई भी व्यक्ति जो कि एक सामान में नागरिक होगा देश का है वो आपकी बाद से सो प्रतिशत एगरी करेगा और लेकिन ये एक इसका आज ये छोटी-छोटी बाते हैं अगर हम जुड़के देखें तो इसका अंत बहुत कटू है बहुत कटिन है बहुत गलत है मैं कहरा हूँ आपसे और बड़े इसका शब्दों में एक इंस्टिटूशन को क्या हम फेलियर की और धकेल रहे हैं ये बहुत दुखदाई है हमारा जो हमारी लोकतंत्र है वो विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है क्या इस लोकतंत्र की ये आज दशा हम करते जा रहे हैं आज यहां पे हम सब को समनना होगा चाहे आप हूँ मैं हूँ हम सब को ये प्रयास करने पड़ेंगे और आपके मात्यम से आप इस चीज़ को कितने जीवन्त तरीके से उठा रहे हैं तक तो इस चीज़ की बढ़ाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका जी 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 बुली बुली सर मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आज इतनी तल्ख टिपनी जब सुप्रीम कोट ने की है ऐसी इस्तिती में हमें देखना होगा कि किस प्रकार से और हजी सालमे जी ने बढ़े इस पर शुप्तों में आज कहा ये बात मैं उनकी भी यहाँ पे तारीफ करना चाहूँगा कहा कि कल तक सारी चीज़ें तमाम शॉर्ट पॉल्स इस दे वर्ड यूस्ट बाइ इम कल तक हम सारी चीज़ को परिपक्त करेंगे लेकिन ऐसी दशा क्यों आई क्यों हम ऐसी इस्तिती पे पहुंचे कि हमको सुप्रीम कोट के डंडे के बाद आगे जागना पड़ रहा है आज ये इस्तिती क्यों है ये बहुत बड़ा प्रश्न चिर्न है मेरे को ऐसा लगता है कि हम सब को मिलके इस तंत्र को अच्छा करना है बहतरी की और देश को ले जाना है निश्यत रूप से जंता इसको देखेगी और सब कुछ देखा जा रहा है चाहे अंदोलन हो, जाहे विपक्ष का मुव्मिंट हो, चाहे सरकार का उसके पीछे की रणनीती और राजनीती को भी हम समझ रहे है सवाल बड़ा है कि अगर कोई आरोपी है 302 के तहट उसको आरोपित किया गया है तो गिरफतारी में अगर कोई अडचन आ रही थी तो वो क्या थी और गिरफतारी क्यों नहीं हुई पहली बात दूसरी बात क्या इसमें सिर्फ एक राजनीतिक मैने ही है या प्रसासन की तरफ से जो प्रसासन की तरफ से या हरी सालवे को जो इन्पुट दिया गया जो कि वो कोट में पेरवी कर रहे थे उत्तरप्रदे सरकार की कहीं कोई कमी रह गई थी, क्योंकि हमें प्रसासन के बाद को भी समझना चाहिए, पक्स्तों हमें सब समझना चाहिए, बिलकुल कोट ने, देखे मुझे ऐसा कम लगता है कि कोई उनको बताने में कमी रही होगी, that is the reason उन्होंने इस पर शब्दों में कहा है कि कल 11 बजे तक व हम लोग के समझ चाहिए का, जो मुख्य अभी उपता है, और दूसरा ये भी उन्होंने कहा, कि अगर किसी भी तरीके कि जो ये शॉट फॉल्स हैं, इन शॉट फॉल्स को हम निश्चत तूर पे बड़ी जिम्मेदारी से उन्होंने कहा, और उनकी बात को कोट ने परिपक् साफी सामान में हो जाएंगी, सेटल हो जाएंगी, और इस मुकदमे का जो इन्वेस्टिगेशन है, वो भी चलेगा, और एक चीज और के, देखे, कोट ने ये भी कहा, कि हर चीज का सॉलूशन CBI नहीं है, और CBI के पास ये केस जाना नहीं चाहिए, क्योंकि इसका भी एक क परश्ट रूप से इस बात को इनकित किया है, इस बात को पेश किया है, तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी प्रकार से सरकारी इस चीज को लाइट लेंगे, जी, सरकार इसको लाइट नहीं ले सकती, लेकिन एक सब ख़बर भी मैं आपको बता दें कि नोटिस लगा दिया गया है आसिस बिसरा के घर के बाहर और 11 वजे तक वो पेश होंगे, ऐसा बताया जा रहा है, तो उसके जो प्रक्रिया है सर, उसके आगे क्या होगा, क्योंकि अगर वो कोड़ में सरेंडर करते हैं, उसके बाद की प्रक्रिया क्या हो सकती है? देखे अगर जैसे कि 11 वजे का समय दिया गया है और नोटिस के तहत उनको बुलाआ गया है, तो मेरा ऐसा मानना है कि वो पुलिस के समक्ष जाएंगे, क्योंकि ये नोटिस की स्टेज है, और वहाँ पे प्रिलिम्नरी इन्वेस्टिगेशन होगा, और वहाँ पे अगर वो वीडियो और ये तमाम चीज़े दिखा रही हैं बार-बार, कोट ने आज कहा है कि ये जो वीडियो देखे गए हैं, जो आज तमाम मासेस के समक्ष रहे हैं, ये इस पश्ट रूप से दिखा रहे हैं कि कोता ही बहुत जबरदस्त है, और जो कानून की विवस्ता है, उसका कोई भै नहीं है, जिस तरीके से पीछे से कार ने आते हुए वो किया है, और उसके बाद जो हुआ है, वो तमाम चीज़ों पे कोट की नजर है, और सुप्रीम कोट बड़ी उसको पुक्तास तरीके से, मैं आपके माध्यम से एक बात और बताना चाहता हूं दिखा कर विकर सम है हमारे पास, और मुझे ऐसा लगता है कि सारी चीज़ और उस चीज़ के अवलोकन से थोड़ी देर में दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा, किसी को उसमें ज्यादा चिंता करने की विश्यश्य जी, जी संजे जी, बीस तारीक को जो अगली सुनवाई होग उसमें कोर्ट आगे की प्रोसीडिंग्स में क्या पक्ष सुन सकता है या क्या बात रख सकता है? और वो गाली में मौझूद था और उसकी उसने ही एक सब किया है, तो मुझे रखता नहीं कि अगली डेट पे कोई ज्यादा डिस्कशन होगा, क्योंकि पुलिस जिसे कहते हैं हम लोग एक रिपोर्ट पेश करेगी और वो रिपोर्ट के समक्ष रखा जाएगा, कि क्या प् सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए, लेकिन पूछना चाहता हूँ मैं आपसे, क्या मिस्रा जी जेल जाएंगे? देखे, मैंने जैसा कि शुरुआत में बताया, आप खुद एक अधिवक्ता हैं, आप इस चीज को बहुत अच्छी तड़ी के तर जानते हैं, मैं आपको पहले से देख रहा हूँ, पहले भी मैंने आपके दर्शन किये हुए हैं, केलिविजन के माध्यन से, और आप एक प इतना, इतना मसाला है, इतने, यह नो हमारे पास सिस्टम इतने डवलप हो चुके हैं, कि हम इस चीज को सर्च कर लेंगे, क्योंकि अब हमारे पास इतनी अच्छे अच्छे डवलप हो चुके हैं, investigation के, और इसमें तो साक्ष में कई सारे लोग जो वहाँ पे मौजूद थे आज भी उनका जिक्र हुआ उनके सब के बयान भी होंगे अगर वो मौझूद वहाँ पर थे आशीश तो वो जरूर जियल जाएंगे इसमें दो राय नहीं है आपने एवी स्टार नियूस के साथ बातचीत की और संभावनाओं को भी तलासने और परखने की कोशिश की आपका बहुत बहुत धन्यवाद ये थे वरिष्ट अधिवक्ता संजे चड़ा जो सरकार पर की गई सुप्रिम कोर्ट की तल्ख टिपड़ी पर अपना एक फिचार रख रहे थे और उसका विश्लेशन करने की कोशिश कर रहे थे कि वास्तों में माननी कोर्ट इतना नाराज क्यों होगा सरकारों को किसी भी पक्ष को कोई भी पक्षकार हो माननी कोर्ट के इस तरह की नाराजगी को अब ना सिर्फ संग्यान में लें बलकि उस पर पर कारेशली पर नाराज क्यों होना पड़ा है एविस्टार नियूज पर फिलहाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं एविस्टार नियूज दीजे इजाजन नमस्कार